राजा राम महन राय और भगवान बुद्ध की सती सावित्री ये दोनों ही सब्द बहुत दूर के हैं मगर दोनों का ही संबन्द आपस में बहुत नजदीक का है भगवान बुद्ध की सती सावित्री जो सब्द है अगर आप इसको जानना चाहते हैं तो आपको सावित्ती जानना पड़ेगा क्योंकि सावित्ती जो सब्द है उसी को सावित्री कहते है और सती सब्द के जो हर्थ हैं वो इतने बद्रे हैं कि सती पिर्था भारत के अंदर होती है जिसमें औरतों को मरने के बाद में जिन्दा जला देते हैं उसको सती बोलते हैं और इस सती पिर्था को राजा राम मोहनवाय ने खत्म किया इतना मेरे कानों में डाला गया और वही मुझे आस तक याद है मगर मुझे किसी ने आस तक ये नहीं बताया कि ये सती पिर्था आरहम कैसे हुई और किसने की और वो कौन लोग थे जो जिन्दा औरतों को जलाते थे वो जलाद और वो सबसे दुनिया के कमीने और गटिया लोग जो एक कमजोर अबला नारी को जबर जस्ती आग में उसकी पती के चिताकसा जला रहे हैं वो लोग अब कहां हैं अभी वो भारत में क्या कर रहे हैं उनके वनसजो की मनुबरती है क्या कि अभी भी वो लोग महिलाओं को जिन्दा जला रहे हैं दरसल सती जो सब्द है वो बहुत कमाल का सब्द है जाथ या इसको कहें महासती पठ्ठान या सती पठ्ठान अगर आप महासती पठ्ठान या सती पठ्ठान कहते हैं तो आपको भगवान बुद्ध के साथ में फिर कुरुखचेत यानि आज का कुरुखचेत या कुरुपरदेश और उस समय का थनेसर सहर यानि कुरुपरदेश पूरा है और कुरू प्रडेस में है थने सर सहर कुरुख छेत बाद में बना है बहुत नया सब्द है अभी का है क्योंकि जो कुरू का खेत है और जो कुरू प्रडेस है या कुरू देस है उसमें जो थने सर सब्द है वहाँ पर लोग बहुत जादा पंच्छील का पालन करते पूरे आज का जो अरियाना है यानि हरियाना जिसको बोलते हैं अरियाना अरी माने यह है यहां अरियान यहां स्रेष्ट ग्यान होता था उस जगे वहां के लोग बहुत अच्छे और बहुत बढ़िया थूरा पंजाब पूरा हरियाना दिल्ली यह सारा अरियाना हुआ करता तो यहां के जो लोग थे जब भगवान बुद्ध यहां चारिका करते आए और यहां आके उन्होंने देशना दी तो उन्होंने देखा के यहां के लोग पहले से ही पंच सील का पलन करते हैं बहुत इमानदार हैं किसी का कोई सामान ने उठाते किसी को कोई अफशब्द नहीं बोलते, कोई जोट नहीं बोलते, कोई वेफचार नहीं करते, कोई हत्या नहीं करते, कोई पाप नहीं करते, कोई सुरा सराव नशापदार्द नहीं पीते तो इतने सचे लोगों के लिए जब उन्होंने देखा तो यहाँ पर देशना दी उसको कमास पुरकाप सती पठान बोलते हैं कमास पुर में दिया हुआ सती पठान सूत्र क्या है वो सूत्र? वो कहते हैं कि कोई आदमी अगर इस तरह से भावना करे, इस तरह से प्रेक्टिस करे, इस तरह से विपसना करे तो वो घटाते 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 सालों से घटाते घटाते लाश्ट में कहते हैं उन्होंने यहां कमासपुर जो दिली के पास में जो जगे है गाउं है वहां जहां एक सती पठान का पूरा भगवान बुद्ध का जहां देशना सिखाए जाती है सती पठान सिखाए जाती है वो जगे है तो सती इतना प्रमुक्ता मगर सती का मतलब क्या है जरसल सती को तो ब अपने जागना है ये देखने के लिए कि सामने जो मैं कम कर रहा हूं, करम कर रहा हूं, वर्क कर रहा हूं, ये मेरे मन से, ये मेरे वचन से और ये मेरे सरीर के नुसार, इसमें कोई पाप तो नहीं हो रहा है ये कोई मैं पाप करम तो नहीं करे जा रहा है गटा ये पुन करम है ना ये अच्छा करम है ना इसकी आपको 24 गंटे अगर जानकारी है तो उसको कहते हैं कि ये सती मंतु है और सती वती है यानि कि अगर वो भिकुणी है या कोई महिला है तो सती वती बोलेंगे उसको और अगर वो कोई पुरुस है तो उसको सती मंतु बोलेंगे तो सती मंतु हो गया तो सती दोनों के लिए आता है सती नर के लिए भी आता है, नारी के लिए भी आता है, भिकुनी के लिए भी आता है और भिकु के लिए भी आता है उपासक के लिए भी आता है और उपासिका के लिए भी आता है यानि इस तरीका भी है लिंग इसमें और पुलिंग भी है तो सती इतना उचा था कि सती वान व्यक्ति जो 24 घंटे जाएगा रहता है वो 7 दिन के अंदर भी निबान को प्राप्ट कर सकता है जबकि निबान 7 जनम में नीमनी मिलता लोगों को इतना मुश्किल भी होता है तो सती की इतनी ज़्यादा महिमा थी कि जो सती पर्ठान की उसकी भावना करता था, उसकी प्रैक्टिस करता था, उसकी विपसना करता था, मैंने भी की हुई है, साथ दिन होती है, धमचाला के अंदर करके आया था मैं, धमशेकर नामगावा एक सेंटर है, विपसना का, तो वहाँ बताते हैं कि सरीर पे कैसे कैसे प्रभाव पढ़ता है ब्राईयों कर, कैसे कैसे प्रभाव पढ़ता है अच्छा ही होगा, आप अपना पुर्ने भी देख सकते हैं और अपना पाप भी देख सकते हैं, पुराना भी और नया भी हाथ क्या थो रहा है वो भी और जो पहले से भावना करती थी और जब उनका पती मर जाता था यानि किसी महिला का अगर पती मर गया तो वो करे क्या अब उसका मन तो लगना नहीं क्योंकि पती की तो वो सेवा करेगी या पती के लिए खाना बनाएगी या बाचित करेंगे या दूसरे का मन लगा रहेगा अब उसके पास में कोई ऐसी भावना है नहीं तो वो भिक्कु संग में सामिल होके भिकुडी बनके अपने बाल कटा के धंजी हो जाते थी क्योंकि बाल सारे कटान है वन्ना विपस्टना साधना में दिक्कत आएगी लंबे बाल आपके हिलेंगे तो साधना नहीं हो पाएगी तो भारत में ऐसे क्या सेंट राज्बी हैं जहां मैलाएं अपने बाल कटाती है जटाएन नहीं रखती जबकि भारत के जो और तरएके जो और पध्ड़तियों के जो सादू संत हैं, वो जटायू होते हैं, वो जटा रखते हैं मगर बिक्व या भिक्वनी जटा हटा देते हैं क्योंकि साधना व Iniपस्णा में दिक्कत आती है और गंदी भी रहती है, और सुन्दर्टा बढ़ती है सुन्दर्टा बढ़ेगी, तुम अट्का रहेगा तो विपस्ना साधना होगी नहीं बालों को देखते रहेंगे बालों से चेरा सुन्द लगेगा तो विपस्ना साधना कैसे होगी तो ये भी कारण रहा तो वो केस कपन का यानि कि जो केस के कटने का बालों के कटने का वो इस्थान आज भी कही जिगे है मत्रा के अंदर है तुरूपती के अंदर है और भी केजी केस मुंड़ जाते हैं और सभी जगे जहां धमो पढ़ाया जाता था आज भी बाल काटने के लिए कटवाने में लोग जाते हैं अपने बच्चे का मुंडन कराते हैं, मुंडन का मतलब मुंडा लोग, मुंडे लोग, मुडिया लोग जिनके बाल कटे होते हैं, तो बच्चों को मुंडन कराने का, बिक्कु जीवन में पहली बार देने का, पदापन करने का, पहला कदम रखने का, उनके बाल कटाने का प् तो वो जो लोग अपने बाल कटाते थे तो महिलाएं फिर प्रैक्टिस करने के बाद में सती पठान करते थे और सती पठान करके वो सती मंतू या सती वती हो जाते थे और सती वती होने के बाद में फिर वो लोगों को जगे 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 धम सिखाते थे इससे अधम खतम होता था, पाप खतम होता था, और लोग बढ़िया होते थे, कुछ लोगों को परिशान इससे थी, क्योंकि उनका वैपार उनका धंदा नहीं चलता था, तो उनों लोगों ने जब पहले तो धम को खतम किया, और जब धम खतम हो गया, तो ये जो महिलाए धम जो सती महलाएं थी, जो धम की पिलर थी, धम की ये बल्कुल शलाका थी, धम की इस्तम्ब थी, उनको खतम करने के लिए उनोंने उनको जलती आग में जबर जस्ती ठपैत और लठेत, ठपैत माने जो लठेत के साथ में खड़ा हुआ ठपैत है, ठपैता, ठपैती, तो जो में जबर जस्ती लठों के साथ में उनको वहां डाला और जलाया जिंदा, और फिर उसकी महिमा करी, ताकि जिसकी ओरत जली है उसको गुसा ना आए, और उस परिवार को कोई गुसा ना आए, क्योंकि पती तो मर चुका है, तो पती सबसे ज़्यादा रिवेंज करता लेता मर पती तो है नहीं, पत्नी मजबूर हो गई, उसको जला दिया, बाकि घरवाले अपनी जयान बचाने के लिए चुप हो गए, और फिर उसका महिमा करके, गुर्गान करके, उसमें मर्लम पट्टी करने की कुछ की गई, और फिर मांसी रोप से धीदरे इस घटना को मन में स स्थापित किया गया, कि ये सती माता है, ये सती देवी है, इसकी पूझा करो, इसकी जयजय करो, इसकी महिमा करो, इससे बहुत कुछ मिलेगा, जिन्दा किसी विक्ति को आप जिलाओगे, तो वहाँ पाप होगा, पाप को होते वे आप देखोगे भी, तो भी आपका सरनास होगा जो करेंगे उनका तो होता ही है तो आपका सरनास होगा तो उस मंदिर से उस जगह से आपको सिवाए पाप और दुख के अलावा कुछ नहीं मिलेगा जिस ओरत को आपने जिंदा जलाया उस ओरत की चीके हमें सा कानों में रहेंगी असर उसका वेव रहेगा वेव लेंथ रहेगी इसलिए उस जगह से तो कुछ मिलना नहीं उस जगह से तो हमेंसा नुकसान होगा वो औरत आपका क्या फाइदा करेगी जो खुद जल के मरी है चीक चीक के मरी है तो ये सती पर्था को क्योंकि पर्था सर्द बादें बना है सती पत है, सती पत होता था वो जो जागरुता का पत है यानि सती मार्ग जो भग्मान बुद ने दिया यानि कि जागरुक रहने का पत सती पत उस सती पत को सती पता बना दिया, सती पर्था बना दिया और पुराना थिया सारा खतम कर दिया ताकि किसी को पता ना चले। इसलिए जो सती पिर्था है जब वो चलने लगी चरम पर आ गई और महिलाएं मनने लगी तो आपने ध्यान दिया होगा कि कुछ लुखास लोगों ने अपनी महिलाँ नहीं मनने दी। उन लोगों ने गौड के नाम पर उन महिलाँ को बचा के रखा कि गौड की इक्षा नहीं है गौड नहीं चायता वो अपनी महिलाँ को नहीं जलने देते थे। और उपकी महिला जो बिक्टू बढ़ने वाली है उनको जलाते थे। इस तरह से उन्होंने अधम को फैलाया और कुरूटी के तहत में उनकी भावी को जिन्दा जला दिया उनके भाई की चिता के साथ मैं उस चिता से पहले एक पत्र उन्होंने लिखा उसमें लिगा था कि देवर जी अगर आप यहां होते तो सायद मैं बच जाती तब उसके बाद जो उस समय के जो गवर्न जनरल थे गवर्न जनरल को रोने अप्रोच किया गवर्न जनरल ने उस प्रथा पर रोक लगाई मगर प्रैक्टिस बंद नहीं हुई यानि कि कानून आ गया मगर प्रैक्टिस चलती रही चोरी छुपे और धर पकड़ चलती रही आज के समय में भी ओर्टें जिन्दा जलाई जा रही है खुब जल रही है वही पठा दिमाग में लोगों के अभी है लोगों को ऐसा लगता है कि ओर्टों को जलाना या ओर्टों को मानना एक हमारा राइट है जो उनके दिमाग में महां से है पर कमाल की बात ये है कि जिन पुरुसों की महिला है जिन परिवारों जलती है वो कभी एतराज नहीं करते पुरुस में पूरे सही होगी है एक सबसे बड़ा प्रसन ये है कि जब औरत मरती है तो पुरुस को क्यों नहीं जलाया गया ये आप इस बात को समझे क्योंकि अगर पुरुष को भी जलाया जाता तो पुरुष वरोध करता फिर वो खड़ा हो जाता डंडा लेके तो फिर जलाने वालों की हमत नहीं होती महिला को इसलिए महिला को जलाया क्योंकि महिला उसे ज़्यादा खत्रा था एक घर में जाके दस घरों को जो प्लाती थी उसे दस घरों का बहुत बड़ी अलाव होता था और वो आडंबर से निकल जाते थे इसका सती प्रथाग को अगर आप पढ़ेंगे तो बारवार आपके दिमाग में नेट में, कम्पूटर में, जगज़े किताबों में लिखके ये बाट डाली जाएगी कि मुसल्मानों की वज़े से सती होती थी, क्योंकि मुसल्मान इज़्जत लूटता था, मुसल्मान आता था और मुसल्मानों के डरकी वैसे औरतें अपने आपको सती कर लेते थी, सुयम को जला लेती थी, या कुवे में कूटके मर जाती थी ये बिल्कुल सरासर जूटा और गलत और आरोप है हर एक आकरंता जितना भी पूरी दुनिया में जब किसी देश में कोई सेना गुस्ती है, मारती या काटती है तो हर सेना वहां की ओरते हैं वहां का पैसा, वहां का घरों में आग लगाती है वह लूट पार्ट के चलती है, औरतों को अपने साथ ले जाती है उनका इस्तमाल करती है और बाकी घरों में लूट पार्ट करके सामाल ले जाते है ये सारी सेनाव का एक निचर है ये खाली मुसल्मानों का नहीं अगर कोई आकरंता तो है ये मुसल्मानों के लावा और भी दुनिया में जितने भी आक्रमनकारी हैं या घुस्पैटी हैं उन्हों सब का ही है चाहे वो होन हैं चाहे वो सक्थ हैं चाहे वो मुगल हैं चाहे कोई भी है यह मुसल्मानों पर आरोप लगाके यह मुसल्मानों को justify करना बलकुल गलत है क्योंकि मुसल्मान तो बहुत बाद में आये हैं अब आये हैं मुसल्मान तो यह पिर्था बहुत पहले से चली आ रही है अगर आप देखेंगे तो इसका पहले case में इसका नाम मिलेगा है क्यारी का मतलब है जो देख सकती है जो समझ सकती है जो जागरूख है जो सती है यानी सती का एक नाम दक्ाएनी भी है और अगर आप पुरानी किसी पुराने कथा में जाएंगे तो आप पाएंगे कि जो पहला जो केस हुआ है जलाने का वो महादेव की पत्नी का हुआ है महादेव की पत्नी को जलाया गया है तो उन्ही को नाम सती भी दिया गया है अब महादेब कौम थे और उनकी पतनी को क्यों जलाया गया ये मेरी जानकारी मिली है क्योंकि मैं पुराणों का विशेसग नहीं हूँ, पुराणी कताओं का विशेसग नहीं हूँ, धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भीजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है ये सभी कॉपिराइट फिरी है आप अपने फेस्बुक पे, अपने पेज पे, अपने टूटर पे या अपने हंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप यूटूब पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाज़त लेने की या पर्मिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर क्या हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद आपकी सार्नां गाच्छामे पृतं शर्नां गाच्छामे धम शर्नां गाच्छामे संधं शरनं कच्छं